जैसी तुम्हारी च्छवत्स हम आपकी साहता के लिए प्रिस्तुत है चलिए क्या हुआ मुनिवर किन्तु एक समस्या है यह दिव्य और शदिया शुद्ध होकर ही प्राप्त हो सकती है अशुद्ध होने पर यह अद्रश्य हो जाती है और वच्छ आप तो इतनी लंबी आत्रा करके आयो फिर एक उपाय है यदि स्विकार हो तो बताओ बताइए मुनिवर यहां नीचे एक सरोवर है यदि आप उस सरोवर में इसनान करके आएंगे तो यह दिव्य और शदियां स्वेम को आपके संबुक प्रगट कर देंगे जुहा ग्या मुनिवर रुको इसनान करते समय अपने नेत्र बंद रखीगा वो क्यों मुनिवर इसके पीछे एक लंबी कथा है यदि आपके पास समय है तो सुनाता हूँ नहीं नहीं मुनिवर मैं नेत्र नहीं खोलूँगा आग्या दीजिये किन्तु प्रभू हनु मान जैसे बुद्धिशाली काल नैमी के छल में कैसे आ गए जब भी कोई कप्टी साधू का वेशधारन कर लेता है तो सरल हृदे लोग कुछ देर के लिए उसके छल से बाधित हो ही जाते है परन्तु जैसे ही कप्टी का आचार उजागर होता है छल कपट की सारी माया विलुप्त हो जाती है और सत्य सत्य सामने आ जाता है जैसा हनुमान के साथ हुआ कर दो जाता है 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 आफीसे बीको के要ई नकुना जारे, शेह कुछे मेले ही टाप मैकूनुप एयूख के नहीं है जारे ए युद॑ को पाह Straße विमिरे, विगे데नर अवी कैना — अप्री विडे को आले हृ जार.. विद्गे पार मज करें बैस कि आले है जारे, इं Mussब के सक्तिatif है आपका कल्याड़ू कपि वे आपका कल्याड़ू कपि वे आपका मैं आपको धन्यवाद करती हूँ आप कौन है देवी? मेरा नाम धन्यमाली है, मैं स्वर्ग की अपसरा थी किन्तु प्रजापती दक्ष के शापवश मकर यूनी को प्राप्त हो गए और युगों से इस सरोवर में वासकर आप ही की प्रतीक्षा कर रहे थी और आज आपके शुब हातों से मेरी मुक्ती हो गए ये सब मेरे प्रभू श्रे राम का प्रताप है इसमें मेरा किंचित भी श्रे नहीं पवन पुत्र, आप उस तपस्वी से सावधान रहिएगा जिसने आपको यहां स्नान करने के लिए भेजा था क्यूं? क्यूंकि वह तपस्वी नहीं, रावन का भीजा हुआ एक पाक्खंडी राक्षस है जो आपका वद करने के लिए मुनी का वेश बना कर कपटपूर्वक यहां बैठ गया है एक बात और कपीवर, आप उसके कमंडल के जलसे सावधान रहिएगा उसमें अती भैंकर का अलकूट विश भरा हुआ है जब गजा है ऑफा लुआ है जुआ है जुआ है लंका सहीत प्रित्वी का अधार आएची आप आगे बहुत प्रिसल लिदा हो रही है अबे चलिए औश्यदियों के लिए जाने से पूर आपको एक मंत्र देते हैं यह मंत्र बहुत ही चमतकारी है अब आप मंत्र देंगे गुरुदेव अतियुत्तम तब तो मेरा भी गुरुदक्षिना देने का दाइत्व हो जाएगा किन्तु वच्च गुरुदक्षिना का विधान तो देख्षा पूर्ण होने के पस्चात का होता है किन्तु विशेश आपके लिए मैं गुरु मंत्र से पूर्व ही गुरु दक्षिना देना चाहता हूं गुरुदेव भागते कहा है गुरु देव अम्रित कलश से अम्रित पान तो करते जाएए नहीं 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 मैं तेरा भेज जान गया हूं पाखंडी बोल कौन है तू क्या नाम है तेरा और मैं तेरा काल हूं काल नेमी जैई श्री राव आख जिन चार दिव्वे औशदियों से हम सब की जीमन रक्षा होने वाली थी वो सब दिव्वे औशदियां किसी प्राणी के पास आते ही अत्रिशे हो जाती थी बजरंग बली हनुमान के पास जाते ही वो अत्रिशे होने लगी हनुमान विचित्र पहली में फस गए थे रात्री बीतने में मात्र आधा प्रहरशेश था बुद्धी मानों में अक्र गण्य हनुमान को कोई उपाई न सूचता था हे औशदियों कृपा करके मेरे समक्ष प्रकट हो जाईए श्री राम के कार्य के लिए आपकी आवश्यक्ता है तो क्या औशदियों ने अपने को प्रगट कर दिया तो फिर हनुमान ने क्या किया उन्होंने जो लीला की वो तीनों लोकों में प्रसिद होकर उनकी पैचान बन गई लिक्ष्णाच लिक्ष्णाच जाकते रहे हनुमान में साते ही होंगे लिक्ष्णाच सुबह उन्हे में चोताई गड़ी ही चेस है खनुमान लाए संजीवन लखन जियाए श्री रघुबी रहरशी पुरलाई रघुपति की नी बहुत मडाई तुम्माम प्रिया भरताई समबाई सहसा बदन तुम्हरो यशगावे असु कहीं श्रीपति कंथ लगावे सरकादिक ब्रह्माति मुनीसाग दारत सारत सहित अहीसाग जब कुबेरनिक पाल जहादे कभी को भिद कहसागे पवन पुत्र हनुमान जिस विनम्रता से यहाँ उपस्तित हुए थे उसे देखकर कौन यह मानेगा कि वो आपके प्राण रक्षक बने के स्री नंदन हनुमान का यही विनीदभाव उन्हें महानता के सरवोच शिकर पर स्थापित की हुए है इसलिए तो प्रिय हनुमान के हर कथा में उनके अतुलिद पर बुद्धी तेज प्रताप का वर्णन मिलता है हाँ मैंने भी प्रभुबग्ध हनुमान के कई प्रसंग सुने है किन्तु आपके श्री मुख से हनुमान कता सुनने का आनंद तो अम्रित तुल्य है हाँ प्रभु सुनाएए न आप सब संकत मोचन महाबली हनुमान की अध्भुद जीवन निला सुनने के लिए कितनी हुश्च है यह देखकर मुझे बड़ा ही सुख मिल रहा है और अब मैं आपको सुनाऊंगा मेरे प्रिय हनुमान के जन और बाले काल से लेकर आज तक की सुनी अंसुनी सारी कता